नमस्कार विद्यालति मित्र हो, मैठ्स क्लास्वूम मदे अपना सर्वान से मनपर्वक स्वागत, मिधी जेवाग, स्री वसंत्राव जेवंत्राव देश्मु खश्कुल कुलापूर, आज अपन 9th मैठ्स 2 मदिल 3rd चाप्टर, ट्रेंगल्स कंटिन्यू करीता हुद, लेट स्टाड़िट, ओके स्टुडेंट्स, पर्पेंडिकुलर बैसेक्टर थेरम सम्झावन घिन्यापुर्वी थोड़ीशी फिगर अब्जर्व कर विया, आपने 6 स्टांडेड पासंद पाहतो है, कि एका त्या सेग्मेंट चा मिड़ पॉयंट मदून जर पर्पेंडि अब्जर पर्पेंडिकुलर चा मिड़ प्पेंडिकुलर पाईनों घिल्याजेत। अता तेच्छा पूड़ा हा थेरम काय सांगते पहा कि या परपेंडिकुलर बैस सेक्टर ही जी लाइन है या उर कोंता ही एक अधा पॉइंट असेल सपोज हा पी पॉइंट है जो लाइन एबी वर है तर हा पी पॉइंट जो आहे तो त्या सेग्मेंट चा एंड पॉइंट दाइसमींज ए और बि है तेच्छे जे एंडपॉयंट साय त्या पॉइंट त्या पॉइंट इक्विदिस्तन जो जाओ पॉइंट सेग्मेंट पासेल त्या जो लाइन एब्सेल असा थेरम सांगते अनसा थेरम काय सांगते या नियमघक हाक every point on the perpendicular bisector of a segment is equidistant प्रत्यक point हाँ equidistant अस्तो कुटोन अस्तो from the end points of the segment segment चा end point पस्वून तो equidistant अस्तो बंजे च्पीजर हाँ perpendicular bisector असेल तो जवड़ा PA असेल ते उड़ाच PB असेल असा हाँ थेरम संगतो है याचा जे प्रूफ आहे तो अपले प्रिस्तेका मदे प्रूव करून दाखो लेला है मैं थोड़ा से इता फास्ट मदे तुम्हाला संगतो है आपन जर इता figure observe की दी तो अपले ला दोन triangle देशता है हाँ जो triangle देशतो PMA आनि हाँ second triangle PMB जर आपन हे triangle congruent प्रूव के ले ता तेच्चे remaining part महनून आपन PA आनि PBA congruent दाखो शक्तो है मग triangle मदे आपन महनूश शक्तो है segment MA जो आहे तो segment M बिला congruent असेल करन given part चाहे तो bisector है सेम वे आपन मनतो है angle PMA जो आहे तो congruent असेल angle PM बिला करन हे दोनी angle 90 दिखिए हाँ सुधा given part है मजे bisector सा एक part चाहला परpendicular सा एक part चाहला दोनी triangle मदे PMEG side है ती common side है ते यह अचा चाहर था आपना सम्हनूश शक्तो side angle side या टेस नुशार हे दोनी triangle congruent होती यह वाद दोन triangle congruent होता तेवा तेचे remaining पार्ट सस्ताथ मजेस corresponding sides आसो corresponding angles आसो ते congruent होता यह अचा चाहर था अपना सम्हनूश शक्तो कि हाँ जो segment PA है तो congruent होईल segment P बिला because of the corresponding sides of congruent triangles जो triangles congruent आले मजे तेचे corresponding sides चाहे ते congruent होती लिए पद्धे तिने तुम्हीं प्रूव करूश शक्ता मजे जशा आता यह थेरम मजे आपना सम्हनूश लग की perpendicular bisector वर चा कोंता ही point अचाह लाता इता P point आखोला मंजे तो एक अचाह यह अचाता भाग ने समझा इता हा Q point आए हाजो Q point आए तो सुद्धा यह perpendicular bisector वर आए यह चाह चाह तो end point पॉसुन ज़े Q चा distance है मंजे A Q अचेल अथवा B Q अचेल हे distance सुद्धा इक्वाल असता मंजे छाथेरम काई संग तो लग्षाद गया Every point on the perpendicular bisector of a segment is equidistant from the end points of the segment मंजे short मदे आपना से लग्षा थिव की perpendicular bisector हो राहे मंजे त्याचा अंतर जाहे अचेल याचा उलट समानांतरा उल जाल असेल end point पॉसुन समानांतरा उल असेल तर्थो perpendicular bisector हो जस्तो जला याचा क्वानुवस मनता त्याचा पूफ पुष्तागा में दिले ले त्याचा थोड़ा सा स्टड़ी कुरून गया ते फक्त इदा statement काई दिले थे पुना एक दलक्षाद घ्या any point on the equidistant any point equidistant from the end points of a segment segment चेजे end points है त्याँ पसंजर equidistant असेल तर्थो अपना सम्हून चोक तो that point lies on the perpendicular bisector of the segment त्याँ perpendicular bisector असेल तर equidistant असेल तो perpendicular bisector अहे that is means that point lies on the perpendicular bisector of the segment जाँ पद्धत यहाँ perpendicular bisector थेरम पहला याँ पद्धत ने angle bisector थेरम है मंजे जीतर segment चे equal दोन parts करना रा perpendicular bisector जाला त्याँ पद्धत ने angle चे दोन equal parts के लिए कि angle bisector जाला angle bisector चे अपनाला concept अशिमाईत है suppose हाजो triangle sorry angle हाजो PQR है या angle चे जर या ray QS मुढ़ए equal दोन parts होता सतील त्याँ आजो ray QS है जाला आपने angle bisector है से मनतो that is means हाजो angle PQS आने हाजो दुसरा angle होता है SQR हे जाल दोन angle equal होता सतील angle PQS and angle SQR हे दोन angle जे हुआँ equal होता त्याँ आपन मनतो कि हाजो segment QS है तो angle PQR चा angle bisector है जाँ पद्धतिने perpendicular bisector वल सा कोंता ही point त्याँ end point पासुन equidistant है त्याँ पद्धतिन angle bisector वल सा कोंता ही point हाँ त्याँ side पासुन equidistant है सपोज ए हाजो point है तो angle bisector वड़ा है मतो त्याँ side पासुन याचा चार्थ या angle ची एक side QR आहे आनि दुसरी side QP आहे त्याँ पासुन equidistant आहे मंजेच ए पासुन C हाजर perpendicular आपन ड्रौ केला तर ते मंजेच त्याँ side पासुन सा distance जला मंजे ही जी side angle ची side QR आहे त्याँ ए पासुन सा distance क्योँआ ए पासुन सा त्या line पासुन सा क्योँआ पासुन सा क्योँआ साइड QP पासुन A point सा distance मंजेच AB जला मनुन आप्लेल हाँ angle bisector theorem काई संतु पाहा every point on the bisector of angle is equidistant from the sides of the angle मत जया पद्धतिन आपन तिथव ते प्रूव पातास्ताना ते दोन त्रे अंगल कॉंगरन प्रूव केले तसाच इता आपन मनुष्यक्त है यह angle है angle congruent है करन गिवन पार्ट है आथ है distance है मंजे दोन perpendicular है मंजे इच 90 डिगरी आला आणि दोन ही triangle मदे आपन जर पाहिला तोर आपने लक्षा तिल कि जी side QA है ती common side है यहाचा चारत है दोन ही triangle congruent हो शक्ता है यहाचा चालत है जोड़ा ABSL त्यवड़ा ACSL because of the corresponding sides of congruent triangles यहाचा अधर है अपना सम्हुनु शक्त हो every point on the bisector of angle is equidistant from the sides of angle महाँ point A है असा भाग नाई suppose हाँ S point है जो यहाँ S गयाँ कि वहाँ इता सम्झा एखादा point है यहाँ points तुमारा जो QR पासुन distance पाज़ा असेल तर इता QR पर्मेंडिकुलर काड़ा वाला अगेल यहाँ S पाज़ा पाज़ा असेल तिथा पर्मेंडिकुलर काड़ा वाला अगेल महाँ इता अपन मनुशक्तो जेवड़ हे distance है तेवड़ छे distance every point on the angle bisector is equidistant from the sides of angle मन्जेज तो angle bisector वर असेल तर equidistant आला महाँ यहाँ Converse मन्जेज ज़र sides पासुन equal distance वर असेल equidistant असेल तर तो angle bisector वर असेल मनुँ ते statement काई देलेले पाहा any point which is equidistant from the sides of an angle is on the bisector of an angle मन्जेज पुना ते वाक्य रिपीट करते पाहा जर तो equidistant असेल तर तो bisector वर असेल that is means that point is on the bisector मन्जे bisector वर असेल तर तो equidistant है equidistant असेल तर तो bisector है हाच आपन angle bisector theorem पाहा तो है माता perpendicular bisector आने angle bisector theorem है जे दोन theorem है यह और आधारी प्राक्टिस सेक में लिजी उधारने ती पहले अंदर सम्झाओन क्यों हुई है first question क्या है पाहा in figure point A is on the bisector of angle x y z हाजो x y z angle है अच्छा bisectoral point A है that is means y हाजो आहे ray ray y is the angle bisector of angle x y z आस आपन महनुशप्तो if ax is equal to 2 cm then find az अपने लहा ax 2 cm संगित लिला है तर az किती है जर हा angle bisector वाला सेल तर तो equidistant असतो याचा चार्थ ax अनी az a distance equal असता आपन महनुशप्तो मातर त्या साथ यापन angle bisector theorem चाधर गेतो मुन इच्चे मांड़नी करता सतान अपले लिते सुरवातिला मनायल पाईजे in figure हाजो ray y आहे ray y is the angle bisector is the angle bisector of angle x, y, z angle x, y, z सा तो angle bisector आहे therefore by angle bisector theorem therefore by angle bisector theorem तर थेरम न उसर आपन महनुशप्तो कि जोड़ डिस्टन्स a x सा है तोड़ डिस्टन्स a z से परंतु a x ही डिस्टन्स आपनाल 2 cm दिले ले that is means आपन महनुशप्तो a x is equal to a z is equal to 2 cm मन्जेज a z ही डिस्टन्स असना रहे ते 2 cm आसा ही छोटा से उधारे ले next question काया पाहा in figure angle r st is equal to 56 degree angle r st हा संपूर्ण जो angle संगित ले ले है तो 56 degrees है segment p t which is perpendicular to ray st हा p t जो है तो st ला perpendicular है same way pr हा s r ला perpendicular है and segment pr congruent segment p t pr and p t है segment congruent है तरसा संगित ले ले find the measure of angle r sp r sp हाजो खलसा angle है तो आपने ले विच्छा ले ले किती measures तरसे state the reason for your answer अता अपने ले हाजो sp रहा है तो angle bisector रहा है संगित ले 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 नहीं है परन्तु त्या वरे जो point p आहे तो त्यचा side person equidistant है माझे जोड़ा p ty है तो आपने ले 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 फए या फिगर मदी है जो गश्टी दिले लाए, that is means, जो हाँ सेगमेंट PTA है, जो परपेंडिकुलर संगीत लेला है, रे स्टिला, सेम वे, जो सेगमेंट पीया राहे, तो सुध्धा परपेंडिकुलर राहे, रे स्र ला, अल्सो तो जो सेगमेंट पीया राहे, तो इकुल राह आपले क्वेस्चन मदे दिला है मंझे इस गिवर है मंझे हे पर्पेंडिकुलर आहे मंझे ते डिस्टन्स आहे अनि ते डिस्टन्स इक्वाल है मंझे आपन अंगल बाइसेक्टर थेरम चा कॉन्वर्स नुसार मनुशक तो therefore by the converse of angle by sector theorem जर तो angle by sector और असेल तर इक्वीडिस्टन्स तो इक्वीडिस्टन्स आहे मंझे तो angle by sector आहे मंझे त्या थेरम नुसार मंझे ते चा कॉन्वर्स नुसार आपन आसा मनुशक तो की जो तो ray SP आहे हाजो ray आहे तो संपूर्ण अंगल चा मंझे चा अंगल आरेस्टी चा ray SP is the angle by sector of angle RST मंझे चा कॉन्वर्स नुसार मंझे तो खल सा अंगल है मंझे चा अंगल जो विचार लेला angle RASP जो आहे तो संपूर्ण अंगल चा हाप असल that is means measure of angle RASP is half of the measure of angle RST परन्तु संपूर्ण जो अंगल दिलेला है तो आपने ले 56 डिगरी चा दिलेला है मंझे चा हाप केला मंझे 28 डिगरी मनुण आपन इते मनुशक तो की measure of angle RASP RASP या अंगल से जो measurement असल ते 28 डिगरी असल आपन मनुशक तो मंझे हाँ संपूर्ण कों 56 डिगरी चा है उनुण तेचा हाप जो असल तो 28 डिगरी असल आपन मनुशक तो तो कौनुशन सार angle bisector हो रहा है मंझे तो angle bisector है आप लेला सुरुवा ते ला दाकवाए ला हो त्यार अंतर मंग टोटेल अंगल 56 तेचा हाप केला 28 डिगरी मिलेला अशी चोटी दोन उधारने साल आना तर यास प्रेक्टिस्टी में अदली जी प्रूच उधारने टू प्रूव साटीजी का एक्जाम्पल से थी पहुया क्वेशन का है पहा प्रूव दाट दि बाइसेक्टर अफ अंगल BAC अफ ट्रीगल ABC इस परपेंडिकुलर तो साइड BC ट्राइंगल ABC मदे जो अंगल A आहे तेचा बाइसेक्टर साइड BC ला परपेंडिकुलर आहे अचर असरेल तर दिन वी हाव टू प्रूव ट्राइंगल ABC इस अन आयसोसलेस ट्राइंगल अपलाली तो फिगर दिलेली नहीं आपलाल ती थोड़ीशी ड्राऊ कराईला आभी आपले ला आइसोस्रेस प्रूव कराएचा है मनुन त्याप पद्दतिने थोड़ा सा ट्राइंगल आपन कड़ूंग घितला तरीचा ले मनझे अपले लग्षाती सपोज हा ट्राइंगल ABC है जा मदे BAC चा बाइसेक्टर कराएचा है मनुन ए पॉइंट हा इता गेतो है जैने कुरून हा BAC या एंगल चा बाइसेक्टर मनझेच हा जो एंगल A है याचा बाइसेक्टर आपले लिए द्राइचा है सपोज हा ट्याचा बाइसेक्टर है मनझेच हा BAC चा एंगल बाइसेक्टर जो BC ला पर्पेंडिकुलर आहे असे सांगीत ले question पुना एक दावास्त वे पहा the bisector of angle BAC is perpendicular to side BC या side BC ला perpendicular आहे suppose हाँ D point है असे असे ले प्रूव करेचे कि हाँ triangle isosless है मंजे जा कोंते आत्री side दों जा आहे त्या equal आहे थे ते मंजे जा जो triangle ABC आहे तो isosless triangle है that is means triangle ABC is an isosless triangle और ता साजी करचा ये तहे जे दों triangle जे तयाव जाले ले ते जार आपन कॉंगरन प्रूव करूँ शकलो तर आपन महनु शक्तो कि ही side AB आनि ही side AC equal होई मंजे जो triangle isosless होई माता हे जे दों triangle आहे थे मंजे जो triangle हाँ ADB आनि हा triangle ADC या दों triangle मदे जार पहिले ते रहा जो angle BAD आहे angle BAD which is equal to angle CAD करन हा angle bisector सांगित लेले मंजे तो given part जाला सेम वे आपन महनु शक्तो angle ADB आनि angle ADC हे दोनी angle equal होतील करन हे दोनी each 90 degree छे होतील आनि दोगा मदे ही common side area है मंजे जे angle side angle टेस्टन सा triangle congruent हो शक्तात मैं एक दा का triangle congruent साले कि ते चे corresponding जे side साथ वा angle साथ ते आप आप congruent होतात मनुन आपन शुरुवा ते रहे triangle congruent दाकोन गिविया मनुन प्रूफ ली तस्ताना काई करा लावा पहा अपन दोगी triangle शेना हो ली हूँ इन triangle ADB and triangle right hand side चा ADC या दोण triangle मदे ही जी segment area है ती common आए क्यों शुरुवाती ला हाँ angle ली हूँ angle BAD जो angle BAD है तो congruent होई angle CAD ला करन हाँ angle bisector है मंजे जे गिवन पार्ट है same way फुड़ा तो perpendicular है मंजे जो angle ADB है तो congruent है angle ADC ला या ला सुधा गिवन मना आथवा each 90 degree मनुए करन थे perpendicular सांकित लेला है और ही जी side AD है मंजे segment जो AD है तो congruent होई segment AD ला because this is the common side मंजे दोण angle चा pair congruent है लिया और एक side congruent है मंजे side angle side test लेला है या दोण triangle congruent होती ल that is means triangle ADB which is congruent to triangle ADC ला करन दिवे आपन angle side angle test अन्य एक दा का triangle congruent है लेकिते चे corresponding जा pair सस्ता त्या congruent होता त्या आचा आदार या पन होनू शोक्तो therefore segment AB congruent segment AC मंजे हाजो segment AB असेल तो segment AC ला कि वाँ side AB congruent side AC असेल या because of the corresponding sides of congruent triangles मंजे संपूर्ण triangle ABC में जार पही लेता तो या दोण side equal जालिया that is means AB अनी AC इक्वल जालिया मंजे दोण side equal जालिया मंजे हाजो ABC triangle है तो isosless triangle है मुन आपन स्योक्ती लाइचा है therefore triangle ABC जाहे तेला आपन it is an isosless triangle असा आपन होनू शोक्तो next question काया पाविया in figure triangle ABC in triangle ABC segment AD and segment BE are altitudes हाजो segment AD है तो altitude है अचा सार्थ A vertex मदून तेचा opposite side वर perpendicular draw के लेल है मंजे इस BC या side ला तो perpendicular है also segment BE is the altitude हाँ BE सुधा altitude है मंजे इस BE हा side AC ला perpendicular है मंजे इस point D and point E या ठिकानी right angle तयाल सालिले शुवाई पुड़ा सा सांकित लेला है AE is equal to BD हाँ AE हाजो segment है तो BD ला equal है अन्य आपने ला प्रूव करेचा है segment AD congruent segment BE अन्य ही जी BE altitude है ही congruent है प्रूव करेचा साइड तेमाच congruent होनार जा triangle congruent है देलतर अपने ला देलेले जे equal part है ते मंजे या AE ला हा BD equal देलेले शुवाई हे दोन right angle देलेले अन्य अपने ला या जे altitude से त्या congruent दाक्वाई चे मंजे आपन आशा पद्दती निधा triangle घावे लागनार कि जा मदे AE BD पन आयला हुआ आनि altitude पन आयला हुआ मैं थोड़े से तुमचा लक्षा तेना साथी ते triangle थोड़े से highlight करते तो एक triangle आपन आशा पद्दती ने बगाई चे जे मैं आता है इता red dot टक ले ले था हाज़े triangle तुम्ही पाहिला जो triangle होतो है पाहा हाँ triangle AEB हाँ एक triangle हुई आनि दुसरा triangle जो तुम्ही अबज़र के ला सपोज आपन हाँ आशा triangle पाहिला जला मैं आता line के ले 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 जा triangle मदे हाँ जो दुसरा triangle आपन पाहिला तो मंजे ADB मंजे dotted के ले ले triangle हाँ AEB आनि हा triangle ADB हे दोन triangle आशा पद्दतीन आपन निवडले कि जा मधे AE side है थे BD हैते शुआ ये दोनी altitudes है त मग हे triangle ज़र congruent प्रूव के ले तर आपन होनु शक्तो कि AD आनि BE हे जे पार्ट है थे congruent होती है मंजे अपने ले ले दोन triangle congruent दाखोवे लगती है मग फिगर अब्जर के लिए पुना लक्षा तील कि अपने ले सांगित लेला है कि AE congruent BD गिवन पार्ट है AE आनि D 90 डिग्री चे आनि दोनी triangle मदे AD ही जी साइड है थी common side मन आपन घ्यू हो शक्तो मंजे थी common side साली आनि ही साइड ची एक पेर आनि ही angle ची एक पेर मंजे राइट आइंगल ची आपोजित हाइपोटीनियस आनि ही साइड बंजे हाइपोटीनियस साइड टेस्ट नमसारा आपन हे triangle आगल कॉंगरन प्रूव करूँ शक्तो मनोन यचा प्रूव लीतास्ताना कश्या पद्य दन लीले पाज़े पाहा इन ट्राइंगल AEB आन्ड ट्राइंगल AEB घ्यत लानांतर आपन BDA या कर्रेस्पोंडेंस नुशाल जाइचा है BDA या दोनी मदे A आनी BDA है कॉंगरन टायात मनझेच महनू अपन segment A which is congruent to segment BDA करन है आपनला question मदे दिलेलाया मनझेच हा given part साला सेम वे आपन मनूशक्तो angle AEB जो आहे तो congruent है angle BDA येला करन हे दोनी angle 90 degree दिलेलायात मनझेच इता आपन इच 90 degree महनू या कुंते angle गेते लग्षाद गया angle AEB which is equal to angle BDA इच 90 degree आनी या दोनी ही triangle मदे AB ही common side है उन तो तिसरा पार्ट लिए हू segment जो AB आहे तो congruent है segment AB ला because of this is common side segment अथवा side कुंता ही उल्ले कित करूँ शक्ता मनझेच हे right angle चा opposite hypotenuse आनी तेची एक side equal जाली मनझेच हाइपोटेनियस side test नुसार हे triangle congruent साले मनून अपनी तमना एक साय triangle हाजो AEB आहे तो congruent होई triangle BDA because of the hypotenuse side test जेवाँ दोन triangle एक में करना congruent आसता तेवाँ तेचे remaining part आप आप congruent होता याचा चार्थ AEB हाँ जो triangle आहे जो triangle AEB आहे तेवाँ दे BE ही जी segment है ते altitude आहे अपली और दुसरे triangle में दले AD ही altitude है हुनुन अपनी तास महनूशक तो कि हाँ जो EB segment है तो DLA congruent आसे मनझेच segment EB हाँ congruent आसे segment DLA because of these are corresponding sides of congruent triangles मनझेच हाँ EB मनझे BE segment आनि DA AD segments आला फक्त आपन आवो चेंज करून हुनुशक तो that is means हाँ जो segment AD आहे तो congruent आसेल segment BE ला जे आपनेला प्रूव करेला विचार लेला होतो मनझे दोन triangle आपन सुरूवा तीला congruent दाखो ले साइड सेत्या congruent दाखो ले यह पेक्षा आजुन जी उधार नायत्ती आपन पुडिल विडियो मरे पाना रहोत ज़र हाँ विडियो आवोडला आसेल तो like करा यह त्या नवी चा जस्ती जस्ती विद्धातें चा प्रें शेर करा अनी चैनल सब्सक्राइब करा तो आठोनी ने सब्सक्राइब करा तैंक यू